हेलो क्लास नाइन्थ, आज हम चैप्टर नंबर 8 Quadrilateral की Exercise 8.1 का question no. 4 करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको question no. 3 कराया था। question no. 4 में क्या है, so that diagonals of a square are equal and bisect each other at right angles. ठीक है, क्या शो करना आपने, किसी भी कोई एक स्क्वायर है आपको गिवन है, एक स्क्वायर है ए बी सी डी, इसको हमने मान लिया ए बी सी डी। आपको शो करना है कि जो इस स्क्वायर के जो डायगोनल्स है वो इक्वल है, मींस ए सी और बी डी। आपको क्या करना है, देखो टू सो, आपको शो क्या करना है कि A C is equal to B D, एक तो ये शो करना है और ये शो करना है कि ये दोनों डायगोनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं 90 डिग्री के एंगल पर, राइट एंगल पर। सपोज करो ये पॉइंट ओ है, तो आपको और क्या शो करना है कि O A is equal to O C and O D is equal to O B, O A is equal to O C, O A O D is equal to O B. और एक चीज़ क्या शो करनी कि 90 डिग्री पे, मीन्स आप ये शो कर दो कि एंगल कौन सा, कोई भी ले लो आप, एंगल ए ओ बी जो है वो 90 डिग्री का एंगल है। ये आपको शो करना है कि एंगल ए ओ बी ये 90 डिग्री का एंगल है, ये आपको शो करना है। तो ये तीन चीज़ आपको शो करनी है। देखो अब कैसे करेंगे इनको। <clears throat> सबसे पहले हम इन डायगोनल्स को इक्वल प्रूव करते हैं। सॉल्यूशन में कैसे, देखो प्रूफ में क्या लिखोगे आप, सबसे पहले इन ट्रायंगल, हम दो ट्रायंगल ले लेते हैं, कौन कौन से, ए सी और बी डी के लिए दो ट्रायंगल हम ले लेते हैं। एक तो कौन सा, A B D, A B D and triangle A B D and A B C या B A C, B A C. कौन कौन से ट्रायंगल लिए मैंने, ए बी डी ये वाला ट्रायंगल और एक ए बी सी ये वाला ट्रायंगल बी ए सी। ठीक है, अब इन दोनों ट्रायंगल्स में देखो ए बी जो साइड है वो कॉमन है, A B is equal to A B, reason common. Okay, next A D is equal to B C, A D is equal to B C, इसका रीजन क्या होगा, side of square, side of square. ठीक है, साइड ऑफ स्क्वायर क्या होती है, इक्वल होती है। उसके बाद एक चीज और ध्यान से देखो आप, दोनों ही ट्रायंगल्स में ये एंगल बी और एंगल ए दोनों 90 डिग्री के हैं। इस ट्रायंगल का तो कौन सा ए बी डी जो ट्रायंगल है, ए बी डी में angle D A B is equal to angle A B C, angle A B C दोनों ही क्या है, 90 डिग्री के एंगल है, ठीक है। ये आपको पता है इंटीरियर एंगल ऑफ स्क्वायर कितने डिग्री के होते हैं, 90 डिग्री के, ठीक है। अब कौन सा रूल लग जाएगा इसके अंदर, S A S, by S A S rule triangle कौन कौन से, A B D is congruent to triangle B A C, ठीक है। अब दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट, तो इसके जो डायगोनल्स होंगे वो भी क्या होंगे, इक्वल। कौन कौन से, ए, ए बी डी के अंदर, ए बी डी के अंदर बी डी, ठीक है, B D is equal to A C, reason क्या होगा इसका, सी पी सी टी, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट पार्ट था आपका, ये आपका हो गया प्रूव। अब ये दो पार्ट और रह गए प्रूव करने, इनको भी करेंगे। देखो अब आप आगे क्या लिखोगे, इन दोनों को प्रूव करने के लिए ओ ए ओ सी के इक्वल और ओ डी ओ बी के इक्वल, ओ ए ओ सी के इक्वल और ओ डी ओ बी के इक्वल, हम ये दो ट्रायंगल ले लेते हैं। कौन कौन सा, D O C and B O A. In triangle D O C and triangle B O A, इन दोनों ट्रायंगल्स को इक्वल प्रूव करेंगे, कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे। कैसे, देखो A B is equal to D C, इस ट्रायंगल की तो साइड डी सी और इस ट्रायंगल की साइड बी ए इक्वल होंगे। क्यों, रीजन क्या है इसका, साइड्स ऑफ स्क्वायर, किसी भी स्क्वायर की सभी साइड्स क्या होती है, इक्वल होती है, ठीक है। उसके बाद इक्वल भी होती है और पैरेलल भी होती है। तो ये जो एंगल है, ये जो एंगल है इस एंगल के इक्वल होगा। देखो ये जो एंगल 1 है ये एंगल 2 के इक्वल होगा। क्यों, क्योंकि डी सी और ए बी आपस में पैरेलल है, तो ए सी क्या काम करेगा, एक ट्रांसवर्सल का काम करेगा। तो angle 1 is equal to angle 2, reason इसका अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। तो क्या लिखोगे आप, angle D C O is equal to angle कौन सा, B A O, B A O, reason क्या होगा इसका, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। उसके बाद एक ये एंगल भी आप ले सकते हो, कौन कौन सा, D O C and B O A, angle D O C is equal to angle B O A, इसका रीजन क्या होगा, वर्टिकल अपोजिट एंगल, ठीक है। ये दोनों एंगल आपस में इक्वल होंगे, वर्टिकल अपोजिट एंगल। तो कौन सा रूल लग जाएगा, by Angle angle side rule, triangle कौन कौन से, D O C is congruent to triangle B O A, ठीक है। ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, और अगर कॉन्ग्रुएंट है तो इस इनकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स इक्वल होंगी, means D O is equal to B O, D O is equal to B O and O C is equal to O A, ठीक है। ये ओ है, बी ओ, उसके बाद O C is equal to O A, reason इसका क्या होगा, सी पी सी टी, ठीक है। तो ये आपका सेकंड जो पार्ट था ये भी प्रूव हुआ। अब लास्ट बचा कि एंगल ए ओ बी 90 डिग्री का है, ठीक है। आपको क्या प्रूव करना है कि ये जो एंगल है ना ए ओ बी, ये एंगल ये 90 डिग्री का है, अब ये प्रूव करना रह गया। तो देखो इसको कैसे करेंगे। अब आप लो इन ट्रायंगल कौन कौन सा, A O B and C O B, A O B and triangle C O B. अब इन दोनों ट्रायंगल्स को हम कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे, कौन कौन सा, ये और ये, इन दोनों ट्रायंगल्स को। तो इन दोनों ट्रायंगल्स में देखो O A is equal to O C, O A is equal to O C, ये हमने अभी प्रूव किया, प्रूव्ड अबाउ, ठीक है, ये हमने प्रूव किया हुआ है। उसके बाद ओ बी जो है दोनों ही ट्रायंगल में कॉमन है, O B is equal to O B, ये क्या है, कॉमन है दोनों ही ट्रायंगल्स में। और A B is equal to B C, इस ट्रायंगल की तो साइड ए बी और इस ट्रायंगल की साइड सी बी, वो क्या है, sides of square, sides of square, किसी भी स्क्वायर की सभी साइड्स क्या होती है, इक्वल होती है। तो कौन सा रूल लग जाएगा इसमें, इसमें लगेगा by S S S rule, triangle A O B is congruent to triangle C O B. अगर ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो एक चीज बताओ, ये एंगल और ये वाला एंगल, दोनों एंगल आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे सी पी सी टी से। कौन सा, ये एंगल 1 और एंगल 2, ये दोनों एंगल। तो क्या लिखोगे आप, angle A O B is equal to angle C O B, reason इसका सी पी सी टी, ठीक है। अब एक चीज बताओ, यहां से एंगल ए ओ बी प्लस में एंगल सी ओ बी कितना होगा, 180 डिग्री, रीजन इसका लीनियर पेयर। ये ए सी एक स्ट्रेट लाइन है तो इस पर ये दोनों एंगल मिलके 180 डिग्री का होगा, ठीक है। और अभी हमने क्या प्रूव किया कि एंगल ए ओ बी और एंगल सी ओ बी दोनों इक्वल है, मीन्स इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एंगल ए ओ बी प्लस में सी ओ बी की जगह भी हमने क्या लिख दिया, A O B is equal to 180 degree. इन दोनों का सम कितना होगा, 2 of angle A O B is equal to 180 degree, ठीक है।
उसके बाद ये टू डिवाइड में चला जाएगा तो angle A O B is equal to 180 divide में टू मीन्स 90 डिग्री, ठीक है। तो ये पार्ट भी आपका प्रूव हुआ। तो इसमें हमने क्या किया, सबसे पहले दोनों डायगोनल्स को इक्वल प्रूव किया, उसके बाद ये जो बाइसेक्ट कर रहे एक दूसरे को ये हमने प्रूव किया, और लास्ट में हमने प्रूव किया कि ये राइट एंगल्स पे प्रूव कर रहे हैं। अब एक चीज़ देखो, ये एंगल अगर आपका 90 डिग्री का है तो इसके अपोजिट वाला भी 90 होगा, वर्टिकल अपोजिट एंगल, और ये दोनों एंगल वैसे ही इक्वल है तो इन दोनों का सम तो होगा 180, क्योंकि ऑलरेडी 180 के हो चुके हैं। तो और ये दोनों आपस में इक्वल है तो ये भी 90 ये भी 90, चारों एंगल्स आपके 90 डिग्री के हुए। तो लास्ट में आप क्या लिख दोगे, हैंस प्रूव्ड। क्या लिख दोगे, हैंस प्रूव्ड, ठीक है। तो ये था solution of question number 4। इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इसमें कुछ भी डाउट आए तो वो आप पूछ सकते हो। ओके, थैंक यू.